नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं एक बहुत ही बेहतरीन जो है न्यूज़ निकल के आई है और उस न्यूज़ के बाद में किस तरीके का रिएक्शन काफ़ी सारी कंपनियों के अंदर हम लोगों को देखने को मिलेगा। वैसे भी अगर मैं टोटल मार्केट के सेंटीमेंट को समझने की कोशिश करूं तो मार्केट के अंदर लगातार जो है अच्छा खासा मूवमेंट हमें ऊपर की तरफ देखने को मिल रहा है। Nifty की तरफ से रिकॉर्ड हाई दिन पर दिन जो है हम लोगों को देखने को मिलते ही रहते हैं। इसी तरीके से अब जब ये न्यूज़ आई है तो इस न्यूज़ के बाद में किन किन स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को हलचल देखने को मिलेगी, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा, क्या सिर्फ इन्हीं कंपनियों को फायदा मिलता हुआ नजर आएगा, क्या और भी कंपनियों के अंदर हम लोगों को बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है। काफ़ी बड़ी खबर निकल के आई और उस खबर के बाद में अब अच्छा खासा मोमेंटम काफ़ी सारी कंपनियों के अंदर हम लोगों को देखने को मिलेगा। तो आज मार्केट बंद है, कल मार्केट ओपन होगा, तो उसी हिसाब से आपको अपनी तैयारी करके रख लेनी चाहिए। तो कौन-कौन से शेयर्स जो है फोकस में रहने वाले हैं, कौन-कौन से सेक्टर के अंदर हम लोगों को मूवमेंट देखने को मिलेगा, तो स्पेशली एनबीएफसीज के अंदर बड़ी हलचल आपको देखने को मिल सकती है। अब आप ये चीज़ ऑब्जर्व करके चल सकते हैं कि काफ़ी सारी कंपनियां एनबीएफसीज के अंदर हैं, तो कौन-कौन सी प्रमुख रूप से कंपनियां जिनके अंदर हम लोगों को बड़ा लेवल जो है, बड़ी हलचल जो है देखने को मिल सकती है। तो आरबीआई की मीटिंग के अंदर ये फैसला लिया गया है कि TALTRO SCHEME लाने का। अब ये TALTRO SCHEME है क्या दोस्तों, बारीकी से समझने की कोशिश करते हैं। नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियां काफ़ी सारी एनबीएफसी लिस्टेड हैं। इस समय अगर मैं बात करूं Indiabulls Housing Finance, Bajaj Finance, DLF, Indiabulls Real Estate, काफ़ी सारी एनबीएफसी कंपनियां जो बाजार के अंदर लिस्टेड हैं। अब क्या है कि जब ये कंपनियां लोन प्रोवाइड कराती हैं, फिलहाल में क्या है कि आपने देखा कि कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी दिक्कतों का सामना इन कंपनियों को करना पड़ रहा है। तो अब क्या है कि आरबीआई के द्वारा ये फैसला लिया गया है कि इनको फंडिंग प्रोवाइड की जाएगी। तो अगर इन पे फंड आएगा, पैसा आएगा, तो फिर ये ज़्यादा से ज़्यादा लोन प्रोवाइड करा सकती हैं। तो लोन अगर जिनके ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ते हुए नजर आएंगे तो वापस से इन कंपनियों की दशा और दिशा हम लोगों को आगे आने वाले दिनों के अंदर बदलती हुई नजर आने वाली है। तो Bajaj Finance के अंदर आपको रंग पहले से ही दिखना स्टार्ट हो चुका है। अगर मैं बात करूं फ्राइडे के सेशन की तो अच्छा खासा मूवमेंट आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला, लगभग 0.31% के आसपास तेज रहा। और ये तेजी ऐसा नहीं है कि खाली फ्राइडे के सेशन में आपको देखने को मिल रही हो, लगातार स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को तेजी देखने को मिल रही है। पिछले पाँच दिन पहले की अगर मैं बात करूं तो लगभग सैंतालीस सौ के आसपास ये स्टॉक्स देखने को मिल रहा था, वहां से लगातार जो है अच्छा खासा मूवमेंट अब तक हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रहा है। इसी तरीके से अगर एक महीने की चाल ऑब्जर्व करने की कोशिश करेंगे तो जिस तरीके से हम लोगों को बराबर ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न देखने को मिले हैं, वापस से स्टॉक्स हम लोगों को अच्छी खासी रिकवरी दिखाता हुआ नजर आ रहा है। तो छह महीने में भी अच्छे खासे रिटर्न हमें स्टॉक से अंदर जो है देखने को मिल चुके हैं। अब जो है लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी मानी जाती है। आपने देखा कि लगातार जो है स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को रिकवरी ही देखने को मिल रही है। Indiabulls Housing Finance के अंदर भी हम लोगों को उसी तरीके के लेवल देखने को मिल रहे हैं। फ्राइडे के सेशन की अगर बात करें तो स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को ऊपर के लेवल से गिरावट देखने को मिली। अब स्टॉक्स के अंदर किस तरीके की चाल हमें देखने को मिलेगी, वैसे तो आप जानते हैं कि जिस तरीके से पाँच दिनों के अंदर पूरे बाजार में हम लोगों को सेंटीमेंट देखने को मिला है, तो वापस ये स्टॉक्स नीचे आपको लगभग 189 के आसपास जाता हुआ दिखाई दिया था। तो वहां से अब तक अच्छे खासे मूव हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुके हैं। बट अब आगे किस तरीके की चाल इस कंपनी के अंदर बनने वाली है, ये चीज़ थोड़ी सी देखने वाली होगी। दोस्तों कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र में काफ़ी बेहतरीन कंपनी मानी जाती है L&T।
आपने देखा लगभग 1500 के आसपास इस समय स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। फ्राइडे के सेशन में आपको गिरावट जरूर देखने को मिली, बट अगर कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो काफ़ी सारे कॉन्ट्रैक्ट 2020 के अंदर इस कंपनी को मिले थे। तब से लेकर अब तक स्टॉक्स के अंदर भी हम लोगों को उसी तरीके के लेवल देखने को मिल रहे हैं और लगातार जो है कंपनी की प्रोफाइल भी हम लोगों को सुधरती हुई नजर आ रही है। तो 2021 स्टार्ट हो चुका है और काफ़ी सारे कॉन्ट्रैक्ट अभी भी मिल रहे हैं, तो कंपनी की दिशा और दशा हम लोगों को आगे आने वाले दिनों के अंदर जरूर बदलती हुई नजर आने वाली है। और वैसे भी लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी मानी जाती है। पिछले एक महीने पहले ही लगभग 1300 के आसपास के लेवल हम लोग को देखने को मिले थे, वहाँ से अच्छा खासा मूव अब तक हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुका है। इसी तरीके से अगर बात करें लगातार जिस तरीके से छः महीने में लगभग नौ सौ पंद्रह रुपये के आसपास ये आपको देखने को मिल रहा था, वहाँ से अच्छा खासा मूवमेंट, अच्छा खासा लेवल जो है अब तक हमें ऊपर की तरफ देखने को मिल चुका है। अब अगर रिटर्न की बात करें तो नीचे के लेवल से मल्टी बैगर रिटर्न जो है हम लोगों के बनते हुए नजर आए हैं। लगभग 65% से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स अब तक बन चुके हैं। इसी तरीके से अगर बात करें तो एक साल का जो शानदार सफ़र रहा है वो भी सुहाना रहा है। तो लगभग सात सौ रुपये के लेवल आपको स्टॉक्स के अंदर नीचे देखने को मिले थे, उसके बाद से अच्छा खासा मूवमेंट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुका है और आपका पैसा भी दुगुना कर चुका है। मूवमेंट की बात करें तो इस कंपनी के अंदर भी हम लोगों को अब तक अच्छे खासे लेवल देखने को मिल चुके हैं। पहले तो ये स्टॉक दो सौ रुपये से ऊपर जाने को तैयार ही नहीं होता था और जब इसके अंदर हम लोगों को ऊपर के लेवल देखने को मिले तब इस स्टॉक्स के अंदर भयंकर रिकवरी हमें, भयंकर चाल जो है अब तक देखने को मिल रही है। अब अगर देखें तो तीन सौ रुपये से ऊपर ये ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। किसी ने सोचा भी नहीं था कि लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास जो है रहने वाला स्टॉक्स देखते ही देखते आपको जो है इतने भयंकर लेवल भी दिखा सकता है। तो लगातार तेजी हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रही है। फ्राइडे के सेशन में भी मजबूती देखने को मिली। इसी तरीके से अगर बात करें पाँच दिन पहले तो लगभग दो सौ छप्पन रुपये के आसपास ये स्टॉक्स हुआ करता था, वहाँ से लगातार ही रिकवरी हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है और लगभग बीस परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स अब तक हम लोगों के बनते हुए नजर आ चुके हैं। इसी तरीके से अगर बात करें एक महीने पहले ये स्टॉक्स कहाँ था तो लगभग एक महीने पहले भी आपको ये दो सौ ढाई सौ के आसपास देखने को मिल रहा था, वहाँ से लेकर अच्छा खासा मूवमेंट अब तक हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल चुका है। तो छः महीने में भी अच्छे खासे रिटर्न हम हमारे जो है स्टॉक से बने हैं। नीचे लगभग एक सौ चालीस रुपये के आसपास ये आपको देखने को मिल रहा था और वहाँ से लगभग एक सौ पंद्रह परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स अब तक बनते हुए नजर आ चुके हैं। तो पैसा डबल कर चुका है। अब आगे किस तरह की चाल हमें कंपनी के अंदर देखने को मिलेगी तो लॉन्ग टर्म का चार्ट अगर आप देखेंगे तो बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी मानी जाती है। जिस तरीके से अभी हमें इसके अंदर रिवर्सल देखने को मिल रहा है तो आपने देखा कि एक हज़ार से ऊपर भी ये स्टॉक्स हुआ करता था दो हज़ार नौ से पहले, तो कहीं ना कहीं उसी तरीके के साइन ये भी कंपनी हम लोगों को दिखाती हुई नजर आ रही है। तो अब अच्छा खासा मूवमेंट लॉन्ग टर्म के अंदर इस कंपनी के अंदर देखने को जरूर मिलेगा। इंडिया बुल रियल एस्टेट की अगर बात करें तो लगभग एट्टी टू रुपीज़ के आसपास इस समय कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। फ्राइडे के सेशन में इसके अंदर भी हम लोगों को गिरावट देखने को मिली, बट अगर स्टॉक्स को देखने की कोशिश करेंगे तो पाँच दिन पहले स्टॉक्स मात्र चौहत्तर रुपये के आसपास देखने को मिल रहा था, वहाँ से अच्छा खासा मूवमेंट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला और लगभग चौरासी पचासी के लेवल के आसपास जाने के बाद में हल्की प्रॉफिट बुकिंग हमें इसके अंदर देखने को मिल रही है। तो लगातार जो है अच्छे खासे रिटर्न भी हमें स्टॉक्स के द्वारा देखने को मिल चुके हैं। एक महीने पहले की बात करें तो लगभग नब्बे रुपये के आसपास ये स्टॉक हुआ करता था, लगातार up and down up and down stocks के अंदर चलता रहा, वापस से स्टॉक्स इस समय लगभग एट्टी टू रुपीज़ के आसपास कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। तो छः महीने पहले लगभग पचास रुपये के आसपास ये स्टॉक्स हुआ करता था, वहाँ से लेके अब तक अच्छे खासे रिटर्न हमें स्टॉक्स के अंदर भी देखने को मिल चुके हैं। लगभग तिरपन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न जो है अब तक कंपनी के अंदर हम लोगों को देखने को मिल चुके हैं। तो दोस्तों अब ये लॉन्ग टर्म के हिसाब से किस तरीके की ये कंपनी है, एक साल पहले कहाँ था स्टॉक्स का प्राइस, तो लगभग चालीस रुपये के आसपास स्टॉक्स का प्राइस आपको देखने को मिल रहा था और वहाँ से लगातार जो है स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को उसी तरीके के लेवल देखने को मिले, बट धीरे धीरे करके सही वापस से अच्छा खासा मूवमेंट अब हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रहा है। बट अगर गिरावट की बात करें तो जिस तरीके से हमें लगभग सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक्स हुआ करता था, वहाँ से गिरावट देखने को मिली। तो अब अच्छे खासे लेवल हमें जब देखने को मिलेंगे जब ये सौ रुपये से ऊपर हम लोगों को क्रॉस करता हुआ नजर आने वाला है। तो पाँच साल पहले कंपनी की दिशा और दशा की स्थिति अगर देखने की कोशिश करें तो ढाई सौ रुपये के आसपास भी आपको ये कंपनी देखने को मिली थी। तो ढाई सौ रुपये के आसपास से लगातार गिरावट का सिलसिला बना, चालीस पचास रुपये के आसपास जाने के बाद में अब अच्छे खासे लेवल हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहे हैं। तो दोस्तों ये जो कंपनी हमने आपको बताई है तो इन कंपनियों के अलावा भी काफ़ी सारी एन बी एफ सीज़ के अंदर हम लोगों को बड़ी हलचल देखने को मिलेगी। तो कल का दिन काफ़ी अहम होने वाला है। जिस तरीके से आपने देखा ये न्यूज़ निकल के आई और इस न्यूज़ के बाद में बड़ा रिएक्शन हमें बाजार के अंदर देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों मैं एक बात और आपको बताना चाहता हूँ कि जिस तरीके से एन बी एफ सी कंपनियों के अंदर तो हम, हम लोगों को हलचल देखने को मिलेगी ही, साथ के साथ में बैंकों के अंदर भी हम लोगों को उसी तरीके का मोमेंटम जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि बैंक ही लोन प्रोवाइड कराते हैं, पैसा देते हैं, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ आपको थोड़ी सी ऑब्जर्व कर लेनी चाहिए। दोस्तों अगर आप Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो UPSTOX के अंदर एक ऑफर चल रहा है, फ्री में Demat Account ओपन हो रहे हैं, किसी भी तरीके का कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज कंपनी आपसे नहीं ले रही है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे Demat Account ओपन करा सकते हैं। और वैसे भी लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी मानी जाती है। डिलीवरी में किसी भी तरीके का कोई ब्रोकरेज चार्ज जो है ये आपसे नहीं लेती है। तो अगर आपको Demat Account ओपन कराना है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे Demat Account ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.